The strongest commoner in the academy of immortal cultivators के एपिसोड टू की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि स्पिरिचुअल एनर्जी के आने के बाद ग्लोबली काफ़ी सारे बैटल स्टार्ट हो चुके हैं और उस बैटल को रोकने के लिए काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस भी स्टार्ट हुई हैं और उनमें से थी एक ओमनी फैमिली, क्योंकि उन लोगों के पास काफ़ी ज़्यादा कमाल की स्ट्रेंथ थी और वो लोग तीन स्किल्स को कंबाइन करके एक स्ट्रॉन्ग और रेयर स्किल बना सकते हैं। फिर हमें ली को दिखाया जाता है और उस जगह का नाम बताया जाता है कि eastern region eastern warrior academy. मैं यहाँ पे पहुँच गया, आज से मैं इस जगह पे एक स्टूडेंट हूँ, तो चलो अपनी कल्टीवेशन जर्नी को शुरू करते हैं। फिर ली सोचता है कि मैंने ऑलमोस्ट इस प्लेस को डिस्ट्रॉय कर दिया था अपने ग्रेड वन फाइटिंग स्किल से जो मैं घर से लाया था। मुझे पहले ये पता करना पड़ेगा कि यहाँ के फाइटिंग स्किल कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। होप करते हैं कि वो सभी वीक हो। तभी हमें एक लड़के को दिखाया जाता है जो कि सेकेंड ईयर का होता है और वो एक फर्स्ट ईयर स्टूडेंट पे रौब झाड़ रहा होता है कि तुम्हें अपने सीनियर को ग्रीट करना चाहिए। तो फिर वो जो जूनियर होता है फर्स्ट ईयर वाला वो सॉरी बोलता है, तो वो सेकंड ईयर का बच्चा बोलने लग जाता है कि मैंने तुम्हें बोलने का ऑर्डर नहीं दिया। पर तभी वहाँ पे ली आ जाता है और बोलता है कि क्या आप मुझे को बता सकते हैं कि मेरे को मेरे फाइटिंग स्किल कहाँ से मिलेंगे। तो वो सेकंड ईयर वाला बोलने लग जाता है कि मुझे नहीं पता, और वैसे तुमने मुझे इंटरप्ट कैसे किया जब मैं कूल बन रहा हूँ। तो फिर ली बोलता है कि मेरा नाम ली युंगशी है और मैं आज ही आया हूँ और मुझे माफ़ करना कि मैंने तुम्हें डिस्टर्ब किया, प्लीज़ कंटिन्यू। और फिर ली वहाँ से चले जाता है और जो सेकंड ईयर का लड़का होता है वो बोलने लग जाता है कि मेरे को इतनी इंसल्ट की, मैं उसको नहीं छोड़ने वाला, उसको अब आज ही ढूंढो, ये फर्स्ट ईयर वालों के लिए एक लेसन की तरह होगा। तो फिर उसका चेला भी मान जाता है और फिर हमें बताया जाता है कि सभी जो कल्टीवेटर्स हैं उनको फाइटिंग स्किल ज़रूर से लर्न करनी चाहिए, क्योंकि स्पिरिचुअल पावर का यूज़ करके ही वो लोग फाइटिंग स्किल का यूज़ करते हैं। और फिर उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है जैसे कि spiritual energy and fighting skill एकदम फ्यूल और इंजन की तरह है, और जो फाइटिंग स्किल होते हैं वो फैमिली बैकग्राउंड से मिलते हैं और तीन फाइटिंग स्किल अकेडमी फ्री में देता है जो कि काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होते हैं। काफ़ी तरीके के फाइटिंग स्किल्स होते हैं और ज़्यादातर फाइटिंग स्किल क्यूआर कोड में स्टोर किए जाते हैं, जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था। फिर हमें ली को दिखाया जाता है और ली सोच रहा होता है कि फाइनली मेरे पास एक सेफ फाइटिंग स्किल है और अगर मैं इसको यूज़ भी करूँगा तो फिर मैं ये प्लेस को डिस्ट्रॉय नहीं कर दूंगा। फिर जो टीचर है वो बोलता है कि आज की क्लास के लिए इतना ही, तुम सभी लोग सेल्फ स्टडी करने के बाद जा सकते हो। फिर सभी बच्चे जाने लग जाते हैं, पर तभी वो लोग गेट में एक किसी की आंखें देखते हैं और वो सेकंड ईयर स्टूडेंट ही होता है और वो सेकंड ईयर स्टूडेंट एकदम से दरवाज़ा खोलते हुए बोलता है कि तुम्हारे टीचर ने क्लास ख़त्म कर दी है, पर अब सेकंड ईयर तुम्हारे सीनियर की बारी है तुम्हें एक लेसन देने की, सभी लोग बाहर जाओ, बाहर जाके वेट करो सिवाय तुम्हारे। और वो ली को बोल रहा था और तभी जो सेकंड ईयर स्टूडेंट के साथ जो उसका चमचा था वो सभी को निकाल देता है और फिर जो वो सेकंड ईयर वाला बच्चा वो काफ़ी गुस्से में बोलने लग जाता है कि तुम कहाँ से आए हो, तुम्हें क्या लगता है तुम काफ़ी ज़्यादा कूल प्रिटेंड कर रहे थे। तो फिर ली बोलता है कि मैं प्रिटेंड नहीं कर रहा था। पर तभी जो सेकंड ईयर स्टूडेंट है वो ली पे हमला कर देता है और बोलता है कि ये लो मेरा माउंटेन कैनन पंच।
मैं तुम्हें मार सकता हूँ अपने थोड़े से स्पिरिचुअल पावर की मदद से ही। पर ली को उस हमले से कोई असर नहीं होता। फिर ली बोलता है कि तुम स्ट्रांग हो, इसका मतलब अगर मैं तुम्हें मारूँ भी तो तुम मरोगे नहीं, सही कहा ना? फिर जो सेकंड ईयर स्टूडेंट होता है वो गुस्से में पागल हो जाता है और बोलने लग जाता है कि तुम मुझे मारोगे अपने ग्रेड वन फाइटिंग स्किल के साथ। मैं एक high tide grade one official warrior हूँ, अगर मैंने तुम्हें मार भी दिया तो फिर अकेडमी मुझे कुछ नहीं करेगा। और तभी ली बोलता है वन फॉर ऑल। फिर हमें बाहर दिखाया जाता है जहाँ पे एक लड़की बोल रही होती है कि हम लोग यहाँ पे खड़े होकर देख नहीं सकते, हम लोग दीवार तोड़ के उसको बचा सकते हैं। और जो सेकंड ईयर का चमचा होता है वो ये बात सुनने के बाद बोलता है कि अकेडमी की जो वॉल्स है वो स्पेशली रेनफोर्स्ड है, यहाँ तक कि हाई टाइड ग्रेड वन का फाइटिंग स्किल भी इस वॉल को नहीं तोड़ सकता। तुम्हें क्या लगता है बेसिक टाइड का फर्स्ट ईयर इसको तोड़ सकता है? क्या तुम्हारा दिमाग खराब है? सिर्फ मेरा बॉस तोड़ सकता है इन्हें। और तभी उसका बॉस अपना मुंह और दीवार तोड़ते हुए बाहर आता है और ये देख के वो चमचा काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और जो क्लासमेट्स होते हैं वो बात करने लग जाते हैं कि ये यहाँ पे अभी हुआ क्या।
फिर ली बोलता है ऑसम, जैसा कि एक्सपेक्ट किया था रीजन के वीक फाइटिंग स्किल्स से। अगर मैं इसे यूज़ करूंगा तो मैं किसी को भी नहीं मारूंगा और प्लस इससे डैमेज भी काफ़ी ज़्यादा कम होगा। और इसी तरह एपिसोड टू भी खत्म हो जाता है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो निशिगोई का एपिसोड टू है वो कल आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।